दुनिया का ये देश जहाँ एक के साथ एक दुल्हन मुफ्त में मिलती है। जी हाँ, यहाँ पर हर आदमी दो बार दूल्हा बनता है। अगर यहाँ कोई पुरुष शादी करने जाता है तो वो पहले ही कोशिश करता है कि वो एक साथ दो लड़कियों को पसंद कर ले और एक साथ दोनों से शादी भी कर ले, या फिर उसे एक शादी के बाद फिर से दूसरी शादी करनी पड़ती है। अब इसमें वो इंसान खुश होकर शादी करे या फिर दुखी मन से, उसे ऐसा करना ही पड़ेगा। साथ में महिलाएं भी शादी से इनकार नहीं कर सकती है, यानी कि हर दो महिला एक ही पुरुष से शादी करती है और अगर दोनों में से कोई भी इनकार करता है तो ऐसे में उन्हें जेल हो सकती है। यहाँ तक कि अगर लड़की भी इनकार करती है तो उसे भी सजा दी जाती है। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ऐसा कौन सा देश है जहाँ इस तरह का कानून बनाया गया है। तो हम आपको सारी बता, बातें बताते हैं कौन सा ये देश है और वहाँ ऐसा कानून क्यों बनाया गया है। अब नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। दरअसल ये देश अफ्रीका महाद्वीप में है जिसका नाम इरिट्रिया है। यहाँ हर आदमी दो बार दूल्हा बनता है, यानी कि हर लड़के को दो शादी करनी पड़ती है। अगर कोई आदमी दो बीवियां रखने से मना कर देता है तो वहाँ का कानून उस पर कार्रवाई करता है। यहाँ तक कि महिलाएं भी शादी से इनकार नहीं कर सकती है, उन्हें भी वैसे ही पुरुष से शादी करनी पड़ती है जो पहले से ही शादीशुदा हो, या फिर एक साथ दो लड़कियों से शादी कर रहा हो और अगर ऐसा करने से लड़का या लड़की कोई भी मना करता है तो ऐसे में उसे जेल जाना पड़ता है। दरअसल इरिट्रिया में ये कानून महिलाओं की वजह से ही बनाया गया है। इस देश में लड़कियों की संख्या लड़कों से ज़्यादा है। यहाँ पर लड़कों की संख्या से दोगुना ज़्यादा लड़कियों की संख्या है। एक लड़का एक लड़की से शादी करे तो आधी लड़की कुंवारी रह जाएगी। अब आपके दिमाग में एक सवाल होगा कि आखिर यहाँ पर लड़कों की संख्या इतनी कम क्यों है? तो इसका वजह है इरिट्रिया और इथोपिया का गृह युद्ध। दो देशों में युद्ध होने की वजह से यहाँ की महिलाओं की संख्या पुरुष के मुताबिक ज़्यादा है। लड़कों की संख्या कम होने की वजह से लड़कियां कुंवारी रह जाएगी। इस वजह से वहाँ की सरकार ने ये फैसला लिया है कि हर पुरुष को दो महिला से शादी करना होगा। दुनिया के हर देश में शादी को लेकर अलग-अलग रीति रिवाज और कानून बनाए गए हैं। भारत में जहां एकल विवाह का कानून है, तो वहीं अफ्रीका महाद्वीप में इरिट्रिया देश में हर पुरुष को दो शादियां करनी पड़ती है और अगर वो लोग ऐसा नहीं करते हैं तो उन लोगों को जेल जाना पड़ता है। हालांकि भारत में हिंदू मैरिज एक्ट के तहत सिर्फ एक शादी करना अनिवार्य है। अगर कोई इंसान दूसरी शादी करता है तो उस कंडीशन में उसे पहली पत्नी से तलाक लेना होगा, उसके बाद ही वो दूसरी शादी कर सकता है और अगर पहली पत्नी के रहते वो दूसरी शादी करता है तो उसे जेल जाना होगा। बाकी आप इरिट्रिया देश के शादी वाले कानून को लेकर क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की खबरों के लिए जनता जंक्शन देखते रहिए। धन्यवाद।